Hello friends, success point Kota channel में आप सभी का स्वागत है और मैं शोभा माखीजा मैम। स्टूडेंट्स, इस हमने अपने चैनल पर हिंदी व्याकरण की क्लासेस स्टार्ट कर रखी हैं और उसी श्रृंखला में आज हमारी क्लास है थर्ड, जिसमें हम व्यंजनों का वर्गीकरण करेंगे। इससे पहले हमने वर्ण विचार में स्वर और व्यंजन को पढ़ा फर्स्ट क्लास के अंदर। सेकंड क्लास के अंतर्गत हमने स्वरों के वर्गीकरण को पढ़ा। स्टूडेंट्स, हमारी प्लेलिस्ट में आप जाकर के देखिएगा, सभी क्लासेस रखी हुई हैं साहित्य से संबंधित, काव्यशास्त्र और व्याकरण से संबंधित। चलिए अब ज़्यादा बातें न करते हुए हम अपने डायरेक्ट टॉपिक पर आते हैं कि व्यंजनों का वर्गीकरण। पहले उससे पहले हम एक बार व्यंजन की परिभाषा देख लेते हैं। व्यंजन वह होते हैं जो मुख विवर से, मुंह से स्वतंत्र रूप से उच्चारित नहीं होते, स्वतंत्र रूप से बोले नहीं जाते। इनको बोलने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? स्वरों की आवश्यकता पड़ती है। स्वरों की सहायता के आधार पर ही व्यंजन बोले जाते हैं। जैसे ये क है तो हम इसके हलंत लगाएंगे या हम आधा क लिखें। स्टूडेंट्स देखिए, अगर हम आधा क लिखेंगे तो इसका ये किससे बोले जाएंगे? स्वरों की सहायता से ही बोले जाते हैं। लेकिन जब इसमें ये अ लगेगा तो ये पूर्णतः क बन जाएगा, पूर्ण क बनेगा, मतलब स्वर की सहायता हर वर्ण के अंदर व्यंजन में पड़ती है। अब देखिए, ये पढ़ें आप, ये समझें, बहुत महत्वपूर्ण है और यहाँ से प्रश्न हमेशा आता है। देखिए, आपने जैसे जाना कि व्यंजनों की संख्या कितनी होती है, तो व्यंजनों की संख्या तैंतीस होती है। पिछली कक्षा में हम स्वर व्यंजन सब पढ़ कर के आए हैं, आप वो क्लासेस जरूर देखिएगा स्टूडेंट, तभी आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर होंगे। ठीक है, व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? तैंतीस, थर्टी थ्री। अब देखिए कौन कौन से व्यंजन होते हैं? क, ख, ग, घ, ड, च, छ, ज, झ, ण, ट, ठ, ढ, ढ, ण, त, थ, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म। इस प्रकार से ये व्यंजन है। और आगे देखिए, य, र, ल, व, श, श, स, ह। अब इनका उच्चारण स्थान, इनको किन किन नामों से जाना जाता है? देखिए, जिस तरीके से प्रश्न आता है मैं सेम वैसे ही पढ़ा रही हूँ आपको। यहाँ से डिटेल या परिभाषा नहीं आती है, डायरेक्ट वर्ण और व्यंजन पूछे जाते हैं कि कहाँ से कौन सा स्थान रखते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका लिखा हुआ है कंठ या कोमल्य तालव, ठीक है, कंठ या कोमल तालव या तालु। अब ये कौन सा वर्ग होता है? तो ये होता है क, ख, ग, घ, ड। ये वाला जो वर्ग है पूरा, ये क्या होता है? कोमल या कंठ तालव्य, ठीक है। कौन सा ये जो वर्ग होता है, कौन सा वर्ग होता है? कोमल या कंठ तालव। इसको हम कोमल तालु भी कहते हैं और कंठ तालु भी कहते हैं। मैं आगे आपको इनकी परिभाषाएं आपको जब पीडीएफ दूंगी परिभाषा भी दे दूंगी, लेकिन यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि कंठ गले से निकलते हैं, कोमल तालु से जो वर्ण निकलते हैं, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट वर्ण पूछे जाते हैं। कहीं पर भी आप पूर्व के प्रश्न उठा के देखिएगा, कहीं पर भी परिभाषा नहीं है और नहीं पूछी जाती है, डायरेक्ट वर्ण पूछे जाते हैं। तो कंठ से या हम कहें कोमल तालव, जिसको हम गले का कंठ से जो वर्ण निकलते हैं, व्यंजन निकलते हैं, वो ये पांच हैं ऊपर के क वर्ग।
ठीक है, कौन सा है? क वर्ग। आया समझ में? क, ख, घ घ, ड। फिर देखिए तालव्य या कठोर तालु, तालव्य या कठोर तालु जो तालु से निकलते हैं इसको कठोर तालु कहा जाता है। ये च, छ, झ झ, ण, इसको बोलने में हमें थोड़ी और संघर्ष की आवश्यकता होती है, मेहनत लगती है। च, छ, ज, झ, इस तरीके से। अब ये देखिए ये मसूड़ों से। थर्ड देखिए स्टूडेंट, मूर्धन्य, मूर्धन्य जिसको हम मूर्धा से कहते हैं, ट, ठ, ढ ढ ढ, इसमें लगने पर जो हम जैसे वर्ण निकलता है तो मूर्धा को स्पर्श करता है, हमारे मसूड़ों को टच करती है हमारी जीभ, ठीक है ना। मूर्धन्य में ट, ठ, ढ ढ, आप बोल के देखिएगा आपको लगेगा कि जीभ किससे, मसूड़ों से टकराती है, आवाज करती है, ठीक है। ट, ठ, ढ ढ, ण, तो ये क्या है? ट वर्ग, किसमें आता है? मूर्धा के अंदर, मूर्धन्य। और त, ये तालव्य या कठोर, ये किसमें आता है? च वर्ग, तालव्य या कठोर तालव्य। और कंठ जिसको गले से निकलते हैं क, ख, ग, घ, ये कौन से कहलाते हैं स्टूडेंट्स? तो ये क वर्ग पूरा कठोर या कोमल, सॉरी कोमल तालव्य या कंठव्य, कंठ कहलाता है। अब देखिए दांतों से, दांतों से त, थ, द, ध, न, आप खुद बोल करके देखिएगा, आपको स्पष्ट होगा कि आपकी जो वर्ण निकल रहे हैं, जो व्यंजन, वो दांतों से टकरा रहे हैं, दांतों को टच कर रहे हैं, ठीक है। तो दंतव्य में त, थ, ध ध, न, तो ये त वर्ग वाला किसमें आता है? दांतों में, दंतव्य। अब ओष्ठ्य प, अब बोलिए प, तो क्या होंगे? दोनों होंठ मिलेंगे, फ, ब, भ, म, ये किससे होते हैं? होठों से। ओष्ठ मतलब होठों से, तो प वर्ग किसमें आता है? ओष्ठ्य में। तो सबसे पहले जो आपको ध्यान रखना है वो ये है कि कंठ या कोमल तालव से क वर्ग, तालव या कठोर तालव से च वर्ग, मूर्धन्य से ट वर्ग, त दंत्य मतलब दांतों से त वर्ग, त वर्ग मतलब ये पूरा वर्ग, ठीक है ना। ये इसके पहले व्यंजन हमने बोला क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग पूरा, ओष्ठ्य से होठों से प वर्ग, ठीक है। और ये देखिए स्टूडेंट, ये जो ये वाला भाग है ना, ये पूरा, ये जो पीछे का पंचम वर्ग का पांचवा, ये और किस नाम से जाना जाता है? नासिक्य व्यंजन। किससे जाना जाता है? नासिक्य व्यंजन से, नाक से निकलते हैं, बोले ढ, ण, ण, न, म, नाक का साउंड आ रहा है, ठीक है ना। तो ये कौन से है? पांच। कौन से नासिक्य व्यंजन है? ये पांच जो लास्ट के एंड के पांच हैं ये, ठीक है। ये कौन से कहलाते हैं? नासिक्य व्यंजन। अब आ गया ये स्टूडेंट, देखिए ये य, र, ल, व, ये क्या कहलाते हैं? अल्प प्राण और अंतःस्थ व्यंजन। इनको बोलने में सहायता नहीं लगती है, ये आसानी से सरलता से निकल जाते हैं मुख से। हम आगे और पढ़ेंगे इनको प्राणवायु के आधार पर, लेकिन अभी यहाँ पर आप समझिए कि आपको याद क्या-क्या चीज़ें करनी है। तो देखिए य, र, ल, व अल्प, इनको बोलने में कम समय लगता है और इनको दूसरा नाम है अंतःस्थ व्यंजन, ठीक है। और देखिए ये दूसरा श, श, स, ह, इनको बोलने में मेहनत लगती है। तो ये महाप्राण, प्राण मतलब बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है इनको बोलने में, मतलब गले को, कंठ को, इनको बोलने में हमें शक्ति लगती है। तो ये महाप्राण व्यंजन है। इनको ऊष्म व्यंजन व संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं। तो देखिए य र ल व को क्या कहा जाता है? अल्प प्राण और अंतःस्थ। और श श स ह को क्या कहा जाता है? ऊष्म व्यंजन, महाप्राण महाप्राण व्यंजन और संघर्षी व्यंजन, ठीक है। ऊष्म व्यंजन, संघर्षी व्यंजन और महाप्राण व्यंजन। आगे देखिए व्यंजनों का वर्गीकरण। अब हम पढ़ेंगे कि व्यंजनों का वर्गीकरण किस आधार पे किया गया है। देखिए व्यंजनों का वर्गीकरण एक उच्चारण प्रयत्न के आधार पर, व्यंजनों का जो वर्गीकरण है वो दो आधारों पे किया गया है, उच्चारण प्रयत्न के आधार पर और उच्चारण स्थान के आधार पर। देखिए उच्चारण प्रयत्न जो मेहनत लगती है उसके आधार पे, जो व्यंजन हमारे मुख से निकलते हैं उसमें कितनी मेहनत, कितना प्रयत्न लगता है, उसके आधार पे व्यंजनों का वर्गीकरण है। और एक उच्चारण स्थान, किस जगह से कौन सा व्यंजन निकलता है, कंठ से कौन सा निकलता है, मूर्धा से कौन सा निकलता है, दांत से कौन सा निकलता है, होठों से कौन सा निकलता है और तालू से कौन सा निकलता है, तो स्थान क्या है, इस आधार पे व्यंजनों का वर्गीकरण दो आधार पे किया है। स्टूडेंट्स आपको समझ में आया? कोई प्रश्न हो, कोई समस्या हो तो जरूर आप कमेंट करिएगा, ठीक है स्टूडेंट। चलिए आगे, व्यंजनों का वर्गीकरण दो आधार पे है, उच्चारण प्रयत्न के आधार पे और उच्चारण स्थान के आधार पर। आगे देखिए, अब उच्चारण प्रयत्न के आधार पर जो ये है उच्चारण प्रयत्न के आधार पर इसको तीन भागों में बांटा गया है, जो आगे हम पढ़ेंगे। ये उच्चारण प्रयत्न के आधार पे देखिए व्यंजनों का वर्गीकरण तो दो आधारों पे हुआ। व्यंजनों का वर्गीकरण कितने आधार पे? दो आधार पे, उच्चारण प्रयत्न के आधार पे और उच्चारण स्थान के आधार पे। अब उच्चारण प्रयत्न के आधार पर इसको तीन भागों में बांटा है, ठीक है। उच्चारण प्रयत्न के आधार पर कितने भागों में? तीन भागों में। तो कौन कौन से तीन भाग है देखिए आगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ना, उच्चारण प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण तीन आधारों पर किया गया है। अब कौन से वो तीन आधार हैं? देखिए सबसे पहला है जीवा या अन्य अवयवों द्वारा श्वास के अवरोध के आधार पर। देखिए पहला कौन सा है इसमें, जो फर्स्ट पहला विभाजन किया गया है वो जीवा मतलब जीभ के अन्य जीभ और अन्य अवयवों के द्वारा श्वास के अवरोध के आधार पर। जैसे सांस रुकती है गले से रुकेगी, तालू से रुकेगी, तो जीभ के और अन्य अवरोधों के अवयवों के आधार पर श्वास के अवरोध से श्वास जब लेंगे और उस समय जो शब्द वर्ण टकराएगा, व्यंजन टकराएगा, उस टाइम पर कौन कौन से व्यंजन निकलेंगे। देखिए अब इसमें कौन कौन से हैं, इसमें आठ प्रकार के हैं। आप पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, आप वहां से नोट्स बनाइएगा। यहाँ पर समझ समझना, ठीक है, समझना बहुत जरूरी है इस चीज को। एक बार फिर मैं बता रही हूँ, देखिए जीवा या अन्य जीवा या जीव मतलब और या अन्य अवयवों के आधार पर, श्वास के अवरोध के आधार पर, ठीक है, अन्य अवयवों के द्वारा श्वास के अवरोध के आधार पर आठ भागों में बांटा है। आठ भाग कौन से है देखिए, स्पर्शी, संघर्षी, स्पर्श संघर्षी, नासिक्य, उत्क्षिप्त या द्विपृष्ठ या ताड़नजात। उत्क्षिप्त को ही द्विपृष्ठ कहते हैं, ताड़नजात कहते हैं और द्विगुण वर्ण कहते हैं। आगे देखिए प्रकंपित, जिसको लुंठित कहा जाता है, और पार्श्विक, पार्श्व मतलब दरवाजे, पार्श्विक जो दरवाजों की उनके जो ये मुंह है ना, मुंह से एकदम हवा से स्पीड से निकल जाए ल, ठीक है ना। और इनमें डायरेक्ट वर्ण पूछे जाते हैं, आज तक का रिकॉर्ड है, कभी भी प्रश्न परिभाषाएं नहीं आई हैं, ठीक है। देखिए अब स्पर्शी में क्या होता है, स्पर्शी के अंतर्गत क वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग। अभी आपने पढ़ा ना, ये देखिए इधर देखिए स्पर्शी में क्या आता है, ट वर्ग आता है, क वर्ग आता है, ट वर्ग आता है, त वर्ग आता है, प वर्ग आता है। ये च वर्ग नहीं आता इसके अंदर, स्पर्शी के अंदर, ठीक है, स्पर्शी के अंदर ये नहीं आता। और ये नासिक्य व्यंजन भी इसके अंदर काउंट नहीं होते। टोटल स्पर्शी व्यंजन कितने होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। ये सोलह जो होते हैं ये क्या होते हैं, स्पर्शी व्यंजन। ये सोलह क्या होते हैं, स्पर्शी व्यंजन होते हैं, ठीक है, समझ में आया। जो सोलह ये होते हैं क वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, ये सोलह टोटल कितने होते हैं, स्पर्शी व्यंजन होते हैं। और इसके बाद देखिए स्टूडेंट, अब देखिए ये जो च वर्ग है, ये च वर्ग देखा, ठीक है, इस च वर्ग को स्पर्शी व्यंजन के अंतर्गत छोड़ दिया जाता है। ये क्या होता है, च वर्ग स्पर्श संघर्षी होता है। च वर्ग क्या होता है, स्पर्श संघर्षी व्यंजन, ठीक है। इसको बोलने में और अधिक मेहनत लगती है। स्पर्श कहने का मतलब है जो मुख के अवयव है, जीभ है, जीभ को अधिक मेहनत लगती है स्पर्श और संघर्ष करके जो वर्ण निकले, जीभ का स्पर्श मुख से, मसूड़ों से, इनसे लग करके और ज़्यादा मेहनत लगती है, संघर्ष लगता है, तो वो ये चार हैं। कौन से, देखिए ये चार कौन से हैं? च, छ, झ झ, ये चार व्यंजन कौन से? स्पर्श संघर्षी, ठीक है। ये चार वर्ण कौन से? स्पर्श संघर्षी। मैं एक बार वापस से बता रही हूँ, ये क ख घ, ट ठ ढ ढ और त वर्ग वाला, प वर्ग वाला, ये जो सोलह है, ये सोलह तो क्या है? स्पर्शी। क्लियर? ये सोलह कितने हैं? स्पर्शी व्यंजन। और ये जो चार हैं च वर्ग, इसमें से ये नहीं आएगा, सिर्फ ये, ये है स्पर्श संघर्षी, ठीक है। ये कितने? स्पर्श संघर्षी, ये चार च वर्ग वाला, ठीक है। अब आगे देखिए, अब हमने यहाँ पे पढ़ा ये छ से तक क्या है? संघर्षी व्यंजन है। अब इधर आइए आप, इनको आठ भागों में बांटा है ना, जीवा या अन्य प्रत्न, अन्य अवयवों के प्रत्न के आधार पे, श्वास के अवरोध के आधार पे, तो हमने इसमें स्पर्शी पढ़ा, च वर्ग को छोड़ दिया जाता है, टोटल कितने होते हैं? सोलह। फिर संघर्षी हमने पढ़ लिया, श श स, ये टोटल चार होते हैं। स्पर्श संघर्षी हमने पढ़ा, च छ ज च वर्ग वाला, इसमें चार होते हैं। अब नासिक्य व्यंजन कौन से होते हैं? पंचम। नासिक्य कौन से होते हैं? इनको भी हमने पढ़ा यहाँ पे, समझा। एक बार आप फिर देखिए, अब देखिए ये पांचों क्या होते हैं? नासिक्य व्यंजन होते हैं। क्लियर? कितने होते हैं? पांच नासिक्य व्यंजन। आया समझ में आपको? चलिए आगे देखें। अब देखिए उत्क्षिप्त, द्विपृष्ठ, ताड़न जात, द्विगुण, ये अलग, जिनको, जिनका अर्थ होता है फेंका हुआ, एकदम ढ ढ ढ ढ इस तरीके से बोला जाता है, एकदम ऐसा लगता है जीभ उसको फेंक करके बोल रही है। तो इनके नीचे ये बिंदी होती है, ठीक है ना। इनके नीचे क्या होती है? ये बिंदी लगी हुई होती है। ये अलग से होते हैं ताड़न जात व्यंजन, इन व्यंजनों से अलग होते हैं, ठीक है ना। हिंदी में इनका अलग प्रयोग होता है, ये नहीं होते, ध्यान रखिएगा, ये नहीं होते। कई स्टूडेंट्स इसको मत समझ जाना, ठीक है। ये इनके नीचे बिंदी होती है और ये देखिए ढ और ढ, ये दोनों क्या होते हैं? इन दोनों को कहा जाता है उत्क्षिप्त व्यंजन, द्विपृष्ठ व्यंजन, ताड़न जात व्यंजन, द्विगुण व्यंजन, ये दो होते हैं। आप पहले वाली क्लास पढ़ना, उसमें हमने व्यंजनों के वर्गीकरण में बताया है कि टोटल बावन जो वर्णमाला बनती है वो किस तरीके से बनती है, तो ये भी उन दोनों को गिना जाता है, ठीक है। इनका नाम क्या होता है? उत्क्षिप्त व्यंजन, द्विपृष्ठ व्यंजन, ताड़न जात और द्विगुण, ठीक है।
इनका अर्थ होता है जीभ से फेंका हुआ। और फिर है प्रकंपित या लुंठित व्यंजन। प्रकंपित या लुंठित मतलब कंपन होता है, र र, जीभ का कंपन होता है इसमें, तो ये कौन सा है? र। डायरेक्ट पूछ लिया जाता है प्रकंपित या लुंठित व्यंजन कौन सा है, तो र। पार्श्विक जिससे दरवाजों की तरह मुंह से एकदम निकल जाए ल और हवा आ जाए तो वो ल। परिभाषा नहीं आएगी, मैं बार बार रिपीट करूंगी, परिभाषा नहीं आती है, ठीक है। पार्श्विक व्यंजन कौन सा है? ल, ठीक है। आगे देखिए संघर्षहीन, जिन्हें अर्धस्वर भी कहा जाता है, ये क्या होते हैं? संघर्षहीन होते हैं और इनको अर्धस्वर भी कहा जाता है। वो कौन से व्यंजन होते हैं? य, य और व। इनका जैसे कौआ, देखिए अपन क्या लिखते हैं? कौआ, जबकि सही क्या? कौआ, ये है ना, लेकिन कई बार इसका भी प्रयोग हो जाता है, तो ये क्या करता है? अर्ध स्वर का कार्य करता है और इसको क्या कहते हैं? संघर्षहीन, जैसे छैया, इस तरीके के शब्द। आगे देखिए, अब देखिए तीन भागों में हमने बांटा था उच्चारण प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। यहाँ पर देखिए उच्चारण प्रयत्न के आधार पर, उच्चारण प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण तीन था। इसमें हमने पहला पढ़ा जीवा या अन्य अवयवों के श्वास के अवरोध के आधार पर आठ प्रकार के कौन कौन से स्पर्शी, कौन से पढ़े हमने? देखिए स्पर्शी, संघर्षी, स्पर्श संघर्षी, नासिक्य, उत्क्षिप्त, द्विपृष्ठ, ताड़नजात, प्रकंपित या लुंठित हम इसको कहें, फिर पार्श्विक और संघर्षहीन जिसे अर्धस्वर कहें। अब हम सेकंड पढ़ते हैं स्वर तंत्रियों के कंपन के आधार पर, ठीक है। देखिए अब सेकंड पॉइंट क्या है? स्वर तंत्रियों के कंपन के आधार पर, जो स्वर तंत्रियां हैं मुख की मांसपेशियां, उनके आधार पर दो भागों में बांटा गया। कितने आधारों में? दो भागों में। देखिए सबसे पहला अघोष, जिसको सघोष भी कहते हैं, सॉरी सबसे पहला क्या है? घोष, जिसको सघोष स लग जाता है, और दूसरा है अघोष जिसमें अ लगेगा, ठीक है। ये है अघो घोष जिसको सघोष भी कहते हैं, और ये है अघोष, ठीक है। जिसमें गूंज हो, नाद पैदा हो, कंपन अधिक होता है, वो तो कहलाते हैं अघोष व्यंजन। क्या होता है? जिनमें गूंज हो, नाद हो, कंपन अधिक होता है, बोलने में एकदम जोर से गूंज पैदा हो जाए, नाद संगीत की तरह, और कंपन हो, खड़खड़ हो, ठीक है, वो कौन से व्यंजन कहलाते हैं? घोष व सघोष। ये परिभाषा भी नहीं आएगी समझने के लिए। और इसके अंतर्गत देखिए अघोष के अंतर्गत क्या होते हैं? अघोष में देखिए क्या होता है कि जिसमें गूंज, नाद, कंपन नहीं होता वो अघोष व्यंजन कहलाते हैं। घोष और सघोष जिनमें अधिक होता है कंपन, खड़खड़ाहट, और जिनमें नहीं होता वो अघोष कहलाते हैं। अब ये क्या होते हैं? ये वर्ग के तीसरे, चौथे और वर्ग का पांचवा होता है, तो टोटल पंद्रह होते हैं। वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा, ठीक है। और क्या होता है, देखिए य र ल व ह, पांच ये होते हैं, ह भी लगता है इसमें, और सभी स्वर आते हैं ग्यारह के ग्यारह। सभी स्वर ग्यारह कौन से? अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ठीक है, ई, री, ए, ऐ, ओ, औ, ये जो सभी स्वर हैं ये ग्यारह स्वर आते हैं। और य र ल व अल्प प्राण और ह भी लगता है, ये पांच होते हैं, ठीक है। और वर्ग का, कौन सी वर्ग का जो व्यंजन के हमने पढ़ा, तीसरा, चौथा, पांचवा, वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा। देखिए कैसे, इधर आइए आप, इसको समझिए, यहाँ पर आसान है बहुत ज़्यादा, ठीक है। अब देखिए ये पहला वर्ग, ये दूसरा वर्ग, ये तीसरा वर्ग और ये चौथा वर्ग, ये पांचवा वर्ग, ठीक है। अब घोष, जिसको क्या कहा जाता है, सघोष, ठीक है, घोष को ही सघोष भी कहते हैं। अब इसमें क्या आता है, तीसरा, चौथा और पांचवा, यही आता है ना, वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा। तो ये वर्ग का तीसरा, चौथा और ये पांचवा, ये वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा, ये कितने हुए, पंद्रह, पंद्रह हुए, प्लस यर लवर चार हो गए। देखिए ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा, ठीक है। ये कितने हुए, पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, ये पंद्रह ये हो गए, प्लस य र ल व, य र ल व, ये चार हो गए, और फिर प्लस एक ह को मिलाया, पाँच पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस, देखिए पंद्रह ये हुए, तीसरा चौथा पांचवा, पंद्रह प्लस य र ल व, य र ल व, ये चार हुए, और एक ह, ये एक हुआ, पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस एक बीस और ग्यारह स्वर, तो टोटल कितने हुए, इकतीस। तो अघोष, सॉरी घोष और सघोष कितने होते हैं, कितने होते हैं, इकतीस। क्लियर हुआ? घोष जिसको या दूसरा नाम सघोष, तो ये कितने होते हैं, इकतीस, ठीक है। यहाँ देखिए वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा, पीछे के तीन, और य र ल व है पाँच और सभी स्वर ग्यारह, ठीक है। टोटल कितने हुए? इकतीस। टोटल कितने हुए? इकतीस। घोष या हम कहें सघोष, कितने व्यंजन होते हैं, कितने वर्ण होते हैं इसमें? तैतीस, ठीक है। अब देखिए अघोष, अघोष में क्या होता है? वर्ग का पहला, दूसरा और श श स क्या होता है? देखिए यहाँ पर, देखिए इधर वर्ग का पहला और दूसरा, ये दस, दस ये हुए और ये ऊपर से ये अलग से अपन ने ये लिए तीन, श श स है, ठीक है। ये पहला और दूसरा, ये दस और तीन तेरह। अब देखिए जो अघोष होते हैं वो कितने होते हैं? तेरह होते हैं। अघोष कितने होते हैं? तेरह, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ पर। आगे देखिए स्टूडेंट, अब इनको एक ट्रिक है याद करने की, क्योंकि कंफ्यूज भी हो जाते हैं, तो ट्रिक देखिए क्या है। सभी स्वर 345 की घूस लेते अंदर हैं। सभी स्वर, सभी स्वर मतलब 11, 345 वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा, घूस लेते, घूस से घोष, घूस से घोष या सघोष, घूस में दोनों आ गया, घोष भी आ गया स्टार्टिंग से और सघोष। लेते अंदर है, अंदर मतलब अंतःस्तर, और अंतःस्तर व्यंजन कौन से हैं? य, र, ल, व, हे, ह। क्लियर हुआ? आप एक के याद रखेंगे ना अघोष के, जैसे आपने, आप एक के ध्यान रखिए, सघोष या घोष। अब इनको याद करने की ट्रिक देखिए, सभी स्वर घोष में क्या आते हैं? सभी स्वर आते हैं। वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा आता है तो पंद्रह, घूस वही घोष या सघोष, ठीक है। अंदर अंतःस्तर, अंदर को हम क्या करेंगे? अंतःस्तर, और अंतःस्तर व्यंजन कौन से होते हैं? य, र, ल, व, हे, ह, ठीक है, हे से ह, तो टोटल इकतीस हुए घोष के अंदर, क्लियर, ठीक है। और सघोष कौन से, अघोष कितने होते हैं? अघोष तेरह, ठीक है। आगे बढ़िए प्राणवायु के आधार पर। प्राणवायु के आधार पर देखिए दो प्रकार के होते हैं प्राणवायु के आधार पर, अल्प प्राण और महाप्राण, ठीक है। अल्प प्राण में उच्चारण में मुख विवर से कम मात्रा में वायु बाहर आ जाती है, अल्प प्राण में आसानी से मुख से मात्रा निकल जाती है, और महाप्राण में अधिक वायु में अधिक हवा लगती है वर्ण को बाहर निकलने में। अब देखिए ये क्या होता है, ये प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा और यर, लव और सभी स्वर होते हैं। तो अल्प प्राण टोटल कितने होते हैं? तीस। और महाप्राण कितने होते हैं? प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा, ठीक है, दस ये हुए और ये पी लास्ट का छह, छ, श, स, ह, ये चार होते हैं, ठीक है, तो चौदह, दस और एक चौदह। अब देखिए इनको समझिए कैसे, ऊपर आइए आप, देखिए कैसे महाप्राण के अंदर क्या होता है। महाप्राण ये दूसरा और चौथा, कैसे बोलिए, क, क बोलिए तो एक क आया के, लेकिन ख बोलिए ख तो के एच ए। ये ध्यान रखना, जब स्पेलिंग ही अपन ज़्यादा लिख रहे हैं तो महाप्राण में तो दबाव लगेगा ही। अब ग लिखिए, ग तो जी, और घ लिखिए जी एच ए, तो टाइम लगा ना ज़्यादा, तो नेचुरल है महाप्राण में वर्ग दूसरा और चौथा आता है। क्या आता है? वर्ग दूसरा और चौथा। क्या होते हैं ये? महाप्राण, ठीक है। और ये कितने होते हैं? दस, ठीक है। अब इसमें महाप्राण के अंतर्गत ये दस तो ये वर्ग वाले हुए और फिर ये अलग मिलते हैं इसमें महाप्राण में ये अलग से चार, देखिए, ठीक है, ये दूसरा, ये चौथा और ये चार वर्ण मिलते हैं, तो टोटल कितने होते हैं महाप्राण? चौदह। क्लियर हुआ? और अल्प प्राण में देखिए, अल्प प्राण में एक वर्ग ये पहला, तीसरा और पांचवा, ये अल्प प्राण, और साथ में ये पंद्रह हो गए, ये पंद्रह अल्प प्राण प्लस चार यर लव, ये चार यर लव भी लगते हैं, प्लस ग्यारह स्वर, ठीक है, ग्यारह स्वर भी इसके अंदर होते हैं। तो इसके अंतर्गत अल्प प्राण कितने होते हैं? तीस। अल्प प्राण कितने होते हैं? तीस, ठीक है। और महाप्राण कितने होंगे? चौदह। तो अल्प प्राण की संख्या तीस और महाप्राण वर्ण की संख्या चौदह। अब देखिए इनको भी ट्रिक देखिए याद करने की। अल्प आयु में, अल्प आयु में मतलब अल्प प्राण, एक तीन पाँच एक सौ पैंतीस लोगों का अंत, अल्प प्राण में एक सौ पैंतीस लोगों का अंत हुआ, सभी स्वर्ग गए। देखिए किस तरीके से अब इसको याद करना है। अल्प आयु में, अल्प मतलब अल्प प्राण, आयु में एक वर्ग, तीन वर्ग और पांच वर्ग, टोटल पंद्रह लोगों का अंत, अंत मतलब अंतस्थ व्यंजन, चार य र ल व, ठीक है, हुआ और सभी स्वर्ग, स्वर्ग मतलब स्वर, ग्यारह गए, तो टोटल कुल अल्प प्राण कितने हैं? तीस। आप एक प्रकार का ट्रिक याद करेंगे तो दूसरे तो स्वतः ही याद हो जाएंगे, ठीक है। अल्प आयु में एक सौ पैंतीस लोगों का अंत हुआ और सभी स्वर्ग गए। अल्प प्राण आयु में एक तीन पांच वर्ग, अंत अंतस्थ य र ल व, ठीक है। एक बार फिर समझिए, अल्प प्राण एक तीन पांच वर्ग, अंतस्थ य र ल, व। सभी स्वर्ग मतलब स्वर ग्यारह और टोटल मिला के तीस अल्प प्राण हुए और चौदह महाप्राण। अब देखिए व्यंजनों का वर्गीकरण उच्चारण स्थान के आधार पे। अभी तक तो हमने क्या पढ़ा, उच्चारण प्रयत्न के आधार पर वर्ग, व्यंजनों का वर्गीकरण पढ़ा, जीवा के आधार पर, स्वर तंत्रियों के कंपन के आधार पर और प्राणवायु के आधार पर। तो अब स्टूडेंट्स ये कुछ सूत्र हैं व्यंजनों के वर्गीकरण में जिनको अपन को ध्यान रखना है, ठीक है। जहां से क्वेश्चन आता है मैं वही चीज पढ़ा रही हूँ, परिभाषाएं उसे नहीं आता प्रश्न, डायरेक्ट यहीं से ही प्रश्न आते हैं। अब देखिए इसका एक सूत्र है, उच्चारण सूत्र है, अ कु विसर्जनियाम कंठ है, अ कुहु विसर्जनियाम यानाम कंठ है, और उच्चारण स्थल इसका कंठ है। अब अ से अ और आ दोनों निकला, कु से क वर्ग निकला और ह से ह और विसर्ग, इस तरीके से विसर्ग। तो इसके अंतर्गत क्या क्या आता है देखिए, अ को विसर्जनियाम कंठ है, जिसको कंठ का उच्चारण स्थल क्या बताया गया है। अब उच्चारण स्थल क्या है, जो जो व्यंजन यहाँ से निकलते हैं, ये सूत्र है व्यंजनों को याद करने का, जो जो व्यंजन यहाँ से निकलते हैं उनका स्थान कंठ होता है। अब देखिए स्वर के अंदर जो अ और आ है, क वर्ग है, क ख घ घ ढ और ह है, अ कु ह, ह है और विसर्ग है, वो उसका स्थान क्या है, कंठ। क्लियर। अब देखिए दूसरा, दूसरा उच्चारण सूत्र देखिए, ई चू, ई चू य शा नाम तालु। अब इनका उच्चारण स्थल क्या है, तालु, ठीक है ना। इनके मैं प्रश्न लेकर के आऊंगी, किस प्रकार से प्रश्न आते हैं ये भी आपको बताऊंगी। अब इसके अंदर स्वर, स्वर स्थान कौन सा है, ई और ई और च वर्ग, च छ झ झ ण और य और श, क्या आता है यहाँ से श। इन सबका स्थान क्या है, तालु का। ये तालु से निकलते हैं, य भी तालु से निकलता है, श शलगम वाला भी तालु से निकलता है, ठीक है ना। और ई और ई, बड़ी ई और छोटी ई दोनों का स्थान क्या है, तालु है। और च वर्ग पूरा, ठीक है, च वर्ग पूरा तालु हमने पहले भी पढ़ा था। फिर देखिए इनका सूत्र है ये याद करने का। अब देखिए तीसरा सूत्र, री टू रषाणाम मूर्धा। अब इनका स्थान क्या है, मूर्धा। री, री, री ऋषि वाला स्वरों के अंदर ट वर्ग, ट वर्ग पूरा पांच के पांच, ट ठ ढ ण ण, और इसके साथ र भी आता है और श षटकोण भी आता है। इनका स्थान क्या होता है, मूर्धा। र का भी और श षटकोण का भी, इनका स्थान क्या होता है, मूर्धा होता है। अब देखिए नेक्स्ट, ली तुलसा नाम दंतव्य, ये संस्कृत में लगता है, इसका स्थान क्या है, दांत। लेकिन अपन के ली संस्कृत में स्वर होता है, हिंदी में स्वर नहीं होता। तो देखिए त वर्ग जो पांचों के पांचों ही पूरे आएंगे, त थ द ध न और ल और स, ठीक है, ल और स, ये पूरे क्या होते हैं, दंत्य, ठीक है।
दांतों का स्थान है। फिर एक है उप पद्य नामा मानिया नाम ओष्ठ है। अब इनका स्थान क्या है? ओष्ठ या होठ। बड़ा उ, छोटा उ, प वर्ग, ये प और पूरा प वर्ग, बस कुछ भी नहीं है इसके अंदर। देखिए छोटा उ, बड़ा उ और प वर्ग, कौन सा स्थान है इनका? ओष्ठ का। आगे देखिए जो ये हमने पढ़े, ये पांचों पंचम वर्ण है वर्णमाला के, ठीक है, व्यंजनों के, इनका स्थान नासिक्य है। आगे देखिए वकारस्य दंतोष्ठ्य, एक उच्चारण सूत्र ये है वकारस्य दंतोष्ठ्य, यहाँ से हम व को निकालते हैं। कैसे? देखिए दंतोष्ठ्य क्यों बोलते हैं इसको? दांत और ओष्ठ से मिलके बनता है। दांत ऊपर के नीचे का, ऊपर के दांत, जो ऊपर का दांत होता है मुख का, और ओष्ठ नीचे का होठ, जो लग के वर्ण निकलता है, व्यंजन निकलता है, वो होता है वर्ण, और उसको कहते हैं दंतोष्ठ। क्या कहते हैं? दंतोष्ठ। कैसे? ऊपर का दांत, जो मुख का ऊपर का दांत होता है वो होठ के नीचे, नीचे वाले होठ से जब लगता है तब कौन सा वर्ण निकलता है? व, और ये क्या कहलाता है? दंतोष्ठ। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए एदेतो कंठ तालु। एदेतो कंठ तालु का मतलब होता है एदेतो कंठ तालु, इसमें देखिए एदेतो कंठ तालु में क्या होता है? ए और ऐ, जो स्वर के अंदर ए और ऐ आता है उसका स्थान क्या होता है? कंठ तालु। ठीक है, इन दोनों को एक साथ बोलते हैं कंठ तालु। अ और आ मिलकर, अ और आ और ई और ई मिलकर के क्या बनता है? ए, और इन दोनों का स्थान क्या होता है? कंठ तालु। ठीक है, इस तरीके से आप ये सूत्र को ध्यान रखेंगे ना, एदे तो कंठ तालु, तो आपको ध्यान आएगा एदे तो कंठ तालु में ए और ए आता है। प्रश्न आता है कंठ तालु का कौन सा स्थान है, उच्चारण स्थान है, तो ए और ए। ठीक है, फिर है ओ दोत, ओ दोत कंठोष्ठ। अब कंठोष्ठ का स्थान क्या है? तो ओ और औ है। ठीक है, अब प्रश्न ऐसा आ गया कि उच्चारण स्थल पे कंठोष्ठ, कंठ और ओष्ठ का स्थान कौन सा, कौन सा व्यंजन आता है, स्वर आता है, सॉरी कौन सा स्वर आता है, तो औ, औ और औ दोनों आते हैं, बड़ा औ ओखली वाला भी आता है और ओ औरत वाला भी आता है। ठीक है, क्लियर। इसका स्थान है कंठ, कंठोष्ठ। अब आगे देखिए वत्सरीय व्यंजन कौन से होते हैं? जो मसूड़ों से निकले जाते हैं। न ल र स ज, क्या? नल रस जा, नल से क्या आ जा? रस, नल रस जा, एक ट्रिक है ये, न ल र स ज, न ल र स ज, कौन से व्यंजन है? वत्सरीय व्यंजन। और ह का उच्चारण स्थान क्या है? काकल्य, अली जीवा, कंठ से। ठीक है, हमने अभी उस ऊपर सूत्र पढ़ा ना, अह को विसर्जनम कंठ है, तो कंठ से ह, ह निकलता है, इसका दूसरा नाम काकल्य, काकल से अली जीवा, ठीक है, कंठ से पूर्णतः निकलता है, यह ह वर्ग निकलता है। आगे स्टूडेंट ये हिंदी व्याकरण में र का, र के कितने रूप होते हैं, देखिए ये भी हम पढ़ लें। यहाँ पर वर्ण विचार कंप्लीट हो गया है और हिंदी में र के रूप कौन कौन से होते हैं, चार प्रकार के र के रूप होते हैं। देखिए ये र पूरा लगता है, जो ये र होता है ये पूरा होता है। राम, क्या होता है, राम, रहीम, रामेश्वरम, राकेश। और ये जो ऊपर इस तरीके से लगता है ये अधूरा र होता है। जो इस प्रकार से ये र लगता है ये अधूरा होता है। देखिए स्वर रहित र का प्रयोग होता है, अधूरा र होता है। जो ये ऊपर लगता है कर्म, धर्म, शर्म, ये क्या होता है, अधूरा, आधा र होता है। ठीक है, चार प्रकार के र होते हैं। और ये वाला जो इस प्रकार का र लगता है ये भी पूरा र होता है और ये भी पूरा र होता है, बस आधा र जो ऊपर लगता है वो होता है। देखिए पूरा र क्रम, जैसे हमने क्रम लिखा, ग्रह लिखा, ठीक है, ये सब क्या होते हैं, पूरे र होते हैं। अब इसके अंदर देखिए संधि विच्छेद करिए, ग र अ, ये पूरा र लगता है। आगे देखिए इसमें भी ये जो इस तरीके से बनता है गोल पेंदे वाले वर्ण, इसमें भी पूरा र होता है। ड्रम, राष्ट्रीय, तो इसको देखिए संधि, इसको वर्ण विच्छेद करिए, ड्रम, राष्ट्रीय, ठीक है, आया समझ में स्टूडेंट। इस प्रकार ये वर्ण विचार का भाग नहीं था, ये मैंने अलग से आपको बताया कि हिंदी व्याकरण में र के रूप किस प्रकार होते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको व्यंजन समझ में आया होगा। आज हमारा वर्ण विचार का टॉपिक कंप्लीट हुआ और कल से हम पढ़ेंगे शब्द विचार। धन्यवाद।